शिपुरी खोड स्वासिकेंड पर जन्मा आविक्सित बच्चा जमिदार को शासन की योज़नाव का क्रियानवन किस प्रकार से हो रहा है इसका जीता जाकता उधारन खोड में देखने को मिला जहां पर खोड स्वासिकेंड में सरोज लोधी पतनी गोपाल लोधी टप्रै चिन्नोधी की एक महिला ने आविक्सित बच्चे को जन्म दिया जिससे देख कर स्वता ही पता लगता है कि चिनोधी क्रमा के कांगनवारी कारिकरता के द्वारा किस प्रकार अपनी जम्मेदारी का निर्वहन किया जा रहा है और किस प्रकार से जच्चा बच्चा का ध्यान रखा जा रहा है इसके चलती इस प्रकार के अविक्सित बच्चो का जन्म हो रहा है इसके बाद डॉक्टरों की द्वारा जिला अस्पटाल रेफर करने के बाद परीजन जाने को तयान नहीं तो आप साड़ी नौ बजे से अभी तक शूपरी के लिए क्यों नहीं गया था अपनी मर्जी से नहीं जाती हो या नहीं जाना चाहती हो या नहीं जाना चाहती है या अब टायम पर क्यों नहीं खुलती को तय नहीं करता आती है क्या नहीं आती कार्य करता मंगलवार खौना और गर बच्चा जन्म जात बिमारी से ख्रसित है पूरी तरीके से उसका दरवारेस्टों मं विकास नहीं हो पाए जिसके लिए बिए इनके घरवालों को बोला समझाइज थी कि इनको एक वार जिलास बताल में ले जाके जो से शुरू के विशे सगे हैं उनकी उनसे अपिनियन लीजिए उनसे चेक अप कराईए उनकी देखरेक में रखिए और 108 में कौर भी किया गया इनके लिए रिफरे भी किया गया पहले ये बोल रहे थे कि अब बता भी नहीं रहे थे क्यों फिर दोवारा समझाइज दिए अभी फिर से हमने बोलाए कि अभी भी देर नहीं हुई है अभी भी आप ले आके उनको दिखाओ अभी भी एक सवाट एमबोलेंस यहां पर आजाए लिए